मैं आप सब का स्वाज़त है मैं आज आपको जटपट बनने वाले धही वड़े बनाना सिखाने वाली हूँ वह बहुत इजी और रूप टेस्टी है तो चलो हम देखते हैं कैसे बनाना है दही वड़ा बनाने के लिए हमें एक कप जाड़ा पोह चाहिए या पतला कोई भी चलेगा इसको हमें धोके लेना है जो हमने पोहे विधो है थे न इक मिकसर के पॉट में निकालेंगे इसमें तीन स्लाइस ब्रेट डालेंगे तुकडे कर देगे हम इसके चोटे-चोटे पीसेश बनाके ये पीसेश करके डालेंगे तीन-चारा डाल सकते हो कम ज्यादा ऐसा खुछ नहीं है इसमें नमक एक चमच जीरा हमने इसको मिक्सर में से बारिक पीस के लेना है इसमें हम थोड़ा सा पानी भी डालेंगे इतना देखेंगे अगर जरूद पड़ती तो और डालेंगे मैंने तेल गरम करने के लिए रखाया भी यह देखो यह हमारा बैटर तैयार हो गया है एकदम मस्त इसमें इस चमच से दो चमच रखा डालेंगे थोड़ा सा बेकिंग सोड़ा नुमक हमने डाला है फिर भी आप चेक करके अगर जरूद सा तो पड़ में डालेंगे बस अपना रेडी है अभी इसको डिप फ्राय करेंगे तेल गरम हो चुका है तो इसमें छोटे छोटे वड़े डालेंगे दही वड़े के लिए मैंने दही लिया है फेट लिया है उसको इसमें हम एक चमच शकर डालेंगे और अपने स्वार्थ के अलुसा नमक डालेंगे दही रेडी करेंगे तब तक हमारे वड़े तैर हो जाएंगे हम नॉर्मली जब दही वड़े करते तो उसको थोड़ा पाले में सोखने के लिए डालते हैं तो हम इसमें डालेंगे थोड़े पाने में डालेंगे दोचर ऐसे रखेंगे बड़े निकल रही हूं लेट में जो पाने में नहीं डाला था वह भी रखूंगे में किसी किसो को ऐसे पसंद आता है इसलिए इसमें हम अब भी दही डालेंगे रिकी चट्नी थोड़ासा लाले मिर्च बाउड़ थोड़ासा नमक तो जीर बाउड़ अपने दही वड़े तैयार देखो कितने फटा पट बने हैं 10 मिनिट में दही वड़ा तैयार हो जाता है तोड़के दिखा थे आपको देखें कितना मस बनाया है खाने के बाद पता भी नहीं चलता है कि यह दाल के वड़े हैं या किसी और चीज़ के हैं